ओके, अगर आप भी एक नए यूट्यूबर हो और आपको भी Community tab मिल चुका है और अब आप ये जानना चाहते हो कि हम Community tab में कैसे पोस्ट कर सकते हैं और Community tab में हम क्या-क्या पोस्ट कर सकते हैं। सो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि आप Community tab में क्या-क्या पोस्ट कर सकते हो और आप Community tab में पोस्ट कैसे कर सकते हो। सो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं अमजद और स्वागत है आपका हमारे आज के इस नए वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को Subscribe करके नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। सो चलिए अभी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हम Community tab में क्या-क्या पोस्ट कर सकते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप Community tab में पोस्ट कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले आप Community tab में इमेजेस शेयर कर सकते हो। पहले एक इमेज शेयर करने का ऑप्शन था यूट्यूब में, लेकिन अभी आप एक साथ पांच फ़ोटोज़ को यूट्यूब के Community tab में पोस्ट कर सकते हो। दूसरा, आप कोई भी वीडियो शेयर कर सकते हो, अपनी पुरानी वीडियोस या नई वीडियोस या किसी और के चैनल की वीडियोस आप शेयर कर सकते हो। तीसरा, आप कोई भी टेक्स्ट लिखकर शेयर कर सकते हो। चौथा, आप कोई भी लिंक शेयर कर सकते हो, एप्लीकेशन का, वेबसाइट का या वीडियो का, किसी भी तरीके का कोई भी लिंक आप शेयर कर सकते हो। पांचवा, आप कोई भी पोल रख सकते हो। कोई भी अगर आपको क्वेश्चन पूछना है अपने व्यूअर्स से, अपने सब्सक्राइबर से, तो आप क्वेश्चन उसमें लिख कर पोल कर दो, उसमें लोग वोट करेंगे। सो इन पांच तरीकों से आप Community tab का यूज़ कर सकते हो। सो अब चलिए बताता हूँ आपको कि आप Community tab post कैसे करेंगे। सो सबसे पहले आपको अपना यूट्यूब ऐप जो है इसको ओपन करना है। यूट्यूब ऐप ओपन करने के बाद आपको उस ईमेल आईडी से लॉगिन कर लेना है जिस ईमेल आईडी से अपना चैनल बनाया है और Community tab मिल गया हुआ है। उस ईमेल आईडी से आपको अपना यूट्यूब में लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ एक प्लस का आइकन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करेंगे। प्लस के आइकन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई देते हैं, अपलोड, क्रिएट शॉर्ट और गो लाइव, और उसके नीचे आपको यहाँ क्रिएट ए पोस्ट लिखा के दिखाई देता है, इस पर क्लिक करना है। क्रिएट ए पोस्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको शुरुआती में कुछ अलाउ मांगेगा, तो आपको अलाउ दे देना है। मेरे पे यहाँ पे अलाउ नहीं मांगा है तो मैंने अभी ऐसे ही यहाँ पे ओपन हो गया, क्योंकि मैंने पहले यूज़ कर रखा है इसलिए ओपन हो गया है। अगर आप फर्स्ट टाइम करेंगे तो आपसे अलाउ मांगा जाएगा, तो आपको अलाउ कर देना है, ठीक है। अलाउ करने के बाद आपको यहाँ पे टेक्स्ट लिख के अगर शेयर करना है तो सिंपली आप टेक्स्ट लिखो, जो भी लिखना है टेक्स्ट यहाँ पे लिख दो और यहाँ पोस्ट जो है पोस्ट पे शेयर कर, पोस्ट पे क्लिक कर दो। ये जो आपने टेक्स्ट लिखा है वो अभी पोस्ट हो चुका है। अभी मैं व्यू करके भी दिखा देता हूँ आपको। सो देख सकते हैं ये दिखा दे रहा है, अभी कुछ सेकेंड लगते हैं पोस्ट होने में। उसके बाद यहाँ पे आपको दिखाई देने लगेगा अभी जो मैंने पोस्ट किया था। अगर आपको इमेज पोस्ट करना है तो आपको फिर प्लस पे क्लिक करना है या क्रिएट ए पोस्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ देखेंगे तो एक इमेज का आइकन बना हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पे गैलरी दिखाई देने लगेगा। जो भी आपका इमेजेस होंगे वहाँ पे शो करने लगेंगे। तो जिस भी इमेज को आपको शेयर करना है उस इमेज पे यहाँ पे आपको टैप कर लेना है। फॉर एग्जांपल मैं इस इमेज को शेयर करना चाहता हूँ अपने Community tab में, तो मैंने इस पर क्लिक कर लिया है और यहाँ नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना है।
आप एक साथ पांच फ़ोटोज़ को सिलेक्ट कर सकते हो, मैं यहाँ देख सकते हैं, लेकिन मैं अभी एक ही शेयर करने वाला हूँ। सो यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अगर यहाँ पे आप कुछ लिखना चाहते हैं तो लिख दें, नहीं लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ पोस्ट पे क्लिक कर दें। मैं यहाँ लिख देता हूँ। उसके बाद यहाँ पोस्ट पे क्लिक कर देंगे। पोस्ट पे क्लिक करने के बाद ये इमेज यहाँ देख सकते हैं Community tab में जो है हमारे पोस्ट हो चुका है। अगर आपको किसी भी तरह की कोई वीडियो शेयर करनी है, फॉर एग्जांपल अगर आप अपनी इस वीडियो को देख रहे हैं, यहाँ से अगर इसको Community tab में शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करना है, यहाँ शेयर पे क्लिक करना है और यहाँ एक क्रिएट पोस्ट लिखा के आ जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे तो आपका वीडियो जो है यहाँ पोस्ट में आ जाएगा, Community post में। आपको यहाँ पे टाइटल डाल देना है या जो भी लिखना चाहते हैं तो लिख देना है। उसके बाद यहाँ पोस्ट पे क्लिक कर देना है। मैं यहाँ लिख देता हूँ न्यू वीडियो, उसके बाद यहाँ पोस्ट पे क्लिक कर देता हूँ। सो आप अपनी वीडियोस को भी यहाँ शेयर कर सकते हो। अगर किसी दूसरे के चैनल की वीडियो शेयर करना है तो इसी तरह आपके किसी चैनल में चले जाना है या वीडियो में चले जाना है, शेयर पे क्लिक करना है और क्रिएट पोस्ट पे क्लिक करके वीडियोस भी शेयर कर सकते हो। अब मैं आपको बता देता हूँ कि आप किसी भी कोई भी लिंक कैसे शेयर कर सकते हो। सिंपली आपको किसी भी की लॉन्ग लिंक जो है वो कॉपी करना है और यहाँ क्रिएट ए पोस्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पेस्ट कर देना है, पोस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पोस्ट कर देंगे तो आपका Community tab में जो है कोई भी लिंक जो आप शेयर किए वो लिंक शेयर हो जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप पोल कैसे रख सकते हो। पोल आपने मैंने आपको बताया था पोल के बारे में। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन पूछना है अपने सब्सक्राइबर से तो वो आप पूछ सकते हो। यहाँ एक आपको पोल का आइकन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे ऐड ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो। यहाँ पे आस्क your community, मतलब आप जो भी पूछना चाहते हो वहाँ पे लिख दो, जैसे आप यूट्यूबर हो या नहीं, यस और नो का मैं दे दूंगा यहाँ पे, यस ऊपर और नो नीचे। उसके बाद यहाँ मैं पोस्ट कर दूंगा। अगर कोई भी यूट्यूबर होगा तो यस पे क्लिक करेगा, अगर नहीं यूट्यूबर होगा तो नो पे क्लिक करेगा। इस तरह से मुझे पता चल जाएगा कि मेरे वीडियो देखने वाले जो लोग हैं वो कितने यूट्यूबर हैं, कितने यूट्यूबर नहीं हैं। मैंने अपने हिसाब से यहाँ पे क्वेश्चन रखा है। आपका जो भी क्वेश्चन होगा, आपका जिस रिलेटेड वीडियोस डालते हैं उस रिलेटेड आप Community tab में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सो इस तरह से आप Community tab का इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत आसान है, बहुत अच्छा है। अगर आप अपने पुराने वीडियोस पे व्यूज़ लाना चाहते हो तो Community tab का बहुत अच्छे से इस्तेमाल करके आप अपने Community tab के द्वारा ओल्ड वीडियोस पे भी व्यूज़ ला सकते हो। सो इस तरह से आप Community tab में पोस्ट कर सकते हो। देख सकते हैं मैंने यहाँ पे आप यूट्यूबर हो या नहीं है, अगर कोई यूट्यूबर हो तो यस पे क्लिक करेगा। मैंने आपको यहाँ पोल शेयर करके दिखा दिया है, इमेजेस शेयर करके दिखा दी है, टेक्स्ट लिख के दिखा दिया है, लिंक का भी बता दिया है। सारी चीज़ें मैंने इस वीडियो में आपको बता दी है कि आप Community tab में क्या क्या पोस्ट कर सकते हो और कैसे कैसे पोस्ट कर सकते हो। सो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी।